नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी का gk Sansar पे। SSC mts का जो पेपर चल रहा है उसमें 10 अक्टूबर 1st shift का जो एक्सपेक्टेड gk क्वेश्चन है इस सेशन के अंदर हम कवर करेंगे। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि इस तरह के यूजफुल वीडियो आप तक पहुंच सकेगी और आप पहले देख पाओगे। और सारे सोशल मीडिया लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां आप ज्वाइन कर लीजिएगा Telegram चैनल को, जिसके बाद आप pdf को डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो हम पहले क्वेश्चन की अगर बात करते हैं तो पहला क्वेश्चन कहता है कि 2020 का सरस्वती सम्मान किसे मिला है। 2020 का जो सरस्वती सम्मान है वो किसे मिला है? तो देखिए 2020 का जो सरस्वती सम्मान है वो डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले को मिला है और ये 30वां सरस्वती सम्मान दिया गया है। याद रखिएगा थर्टी सरस्वती सम्मान दिया गया है किसको? डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले को, और ये मराठी लेखक हैं। मराठी उपन्यास सनातन के लिए इनको दिया गया है और इस पुस्तक का जो प्रकाशन वर्ष है वो 2018 है, यानी कि 2018 में सनातन जो है पुस्तक प्रकाशित हुई थी जो कि मराठी में है। और पुस्तक में दलित संघर्ष के महत्वपूर्ण सामाजिक और ऐतिहासिक दस्तावेजों का संग्रह है, ठीक है। और आप ये जो देख रहे हैं इमेज, यही वो शख्स हैं डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले। और वहीं अगर हम 29वां सरस्वती सम्मान की बात करें जो 2019 में दिया गया था, तो ये प्रसिद्ध सिंधी साहित्यकार वासुदेव मोही को दिया गया था उनकी कहानी संग्रह चेकबुक के लिए, ठीक है। किसके लिए? चेकबुक के लिए, और इनको मिला सनातन के लिए, ठीक है। और ये शख्स हैं आपके वासुदेव मोही। 1991 में के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा सरस्वती सम्मान की स्थापना की गई थी और यह सम्मान जो है प्रतिवर्ष संविधान की 8वीं अनुसूची में वर्णित किसी भी भारतीय भाषा में पिछले 10 वर्षों में प्रकाशित भारतीय लेखकों के लेखक जो हैं उनकी उत्कृष्ट साहित्य कृति को प्रदान किया जाता है। और इस पुरस्कार के तहत प्रशस्ति पत्र, स्मृति चिन्ह और 15 लाख रुपए की नगद पुरस्कार दी जाती है। तो देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा आपको बताना चाहूँगा कि जो भी सरस्वती सम्मान की बात आई तो सरस्वती सम्मान जो है 1991 में स्टार्ट हुआ के के बिरला के द्वारा। तो पहले जो शख्स हैं जिनको ये मिला था वो थे हरिवंश नारायण बच्चन, ठीक है। हरिवंश राय बच्चन जो हैं उनको पहला मिला था, ठीक है, याद रखिए 1991 में इनको मिला था। वहीं हम लोगों ने देखा कि 8वीं अनुसूची में वर्णित किसी भी भारतीय भाषा में, ठीक है, ये दिया जाता है। तो 8वीं अनुसूची की अगर हम बात करते हैं तो आपको मैं बता दूं कि जो हमारा संविधान का भाग 12 है, ठीक है, संविधान का जो भाग 12 है, ठीक है, इसमें अनुच्छेद 343 से लेकर 351 तक अनुच्छेद जो है आधिकारिक भाषाओं से संबंधित है। और इसी के अंतर्गत, ठीक है, आपको 22 भाषाओं को सम्मिलित किया गया है, यानी कि जो हमारा 8वीं अनुसूची है इसमें कितने भाषाएं शामिल हैं, 22। और जब हमारा संविधान बन रहा था तो शुरुआती दौर में इसमें 14 भाषाओं को शामिल किया गया था। और उसके बाद 1967 में, कब? 1967 में इक्कीसवां संविधान संशोधन जो हुआ, ठीक है, 1967 में ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट जो हुआ हमारा संविधान में, उसके अंतर्गत आठवीं अनुसूची में सिंधी भाषा को शामिल किया गया था। और उन्नीस सौ बानवे में इकहत्तरवां संविधान संशोधन जो हुआ कब, 1992 में, इसके अंदर कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को शामिल किया गया। और 2003 में, ठीक है, 2003 में नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो हुआ इसके अंतर्गत, ठीक है, जो कि प्रभावी कब हुआ था, 2004 से, 2003 में हुआ था लेकिन 2004 में प्रभावी हुआ था। और इसके अंतर्गत बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। देखिए हमारे देश में कुछ शास्त्रीय भाषाएं भी हैं जिनकी संख्या 6 है, ठीक है। और अगर इसमें देखें तो तमिल को 2004 में घोषित किया गया शास्त्रीय भाषा, संस्कृत को 2005 में, कन्नड़ को 2008 में, आप नोट कीजिएगा, ठीक है, और तेलुगु को 2008 में, कन्नड़ हम लोगों ने देखा कन्नड़ को 2008, तेलुगु को 2008 और मलयालम को दिया गया था 2013 में घोषित किया गया था, ठीक है, और उड़िया को 2014 में। ये सभी जो हैं शास्त्रीय भाषाएं हैं और छह हैं इनकी संख्या, ठीक है, और सभी शास्त्रीय भाषाएं संविधान संविधान की आठवीं अनुसूची में सूचीबद्ध हैं। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं। तो अगला प्रश्न हम देखें तो ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला प्रश्न देखिए, 2020 का गांधी शांति पुरस्कार किस व्यक्ति को दिया गया? 2020 का गांधी शांति पुरस्कार जो है किसे दिया गया? तो ये दिया गया है बांग्लादेश के संस्थापक और प्रथम राष्ट्रपति बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को। और ये वो शख्स हैं जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। यह पुरस्कार जो है उनके अहिंसक एवं अन्य गांधीवादी तरीकों के जरिए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक परिवर्तन में उत्कृष्ट योगदान हेतु प्रदान किया गया है, ठीक है। और 2019 का यह जो पुरस्कार है ओमान के दिवंगत सुल्तान काबूस बिन सैद अल सैद को प्रदान किया गया। और आपको मैं बता दूं कि 22 मार्च 2021 को केंद्र सरकार के द्वारा घोषणा किया गया था कि 2019-20 का जो गांधी शांति पुरस्कार है वो दोनों संयुक्त रूप से दिया जाएगा। और ये पुरस्कार जो है भारत सरकार द्वारा स्थापित एक वार्षिक पुरस्कार है जिसे वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे से प्रदान किया जा रहा है, यानी 1995 में इसकी शुरुआत हुई है। और इस पुरस्कार की स्थापना महात्मा गांधी की 125वीं जयंती पर की गई थी, ठीक है, याद रखिएगा कब इसकी शुरुआत हुई, उन्नीस सौ पंचानवे में, और किसके उपलक्ष्य में, तो महात्मा गांधी की 125वीं जयंती पर इसको शुरू किया गया था। और इसके अंतर्गत पुरस्कार राशि के तौर पे 1 करोड़ रुपए दिए जाते हैं। कितना? 1 करोड़ रुपया। तो यहाँ पे थोड़ा हम दो चीज़ों को देखेंगे क्योंकि ये बांग्लादेश के थे संस्थापक, है ना। तो बांग्लादेश का कैपिटल अगर हम देखते हैं तो कहाँ है? ढाका है। करेंसी चलती है बांग्लादेश टाका। पीएम जो वर्तमान में है यानी प्रधानमंत्री जो है शेख हसीना है और प्रेसिडेंट है अब्दुल हामिद। देखिए यहाँ पे जो गंगा है, ठीक है, गंगा को क्या कहा जाता है बांग्लादेश में? पद्मा।
और यहाँ की जो फर्टाइल जमीन है वो कौन बनाती है? तो बनाता है मेघना और जमुना, ठीक है। मेघना और जमुना यहाँ की फर्टाइल लैंड बनाती है। बांग्लादेश विक्ट्री डे अगर हम देखें तो 16 दिसंबर 1971, याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। और जो संविधान बना वो 16 दिसंबर कब लागू हुआ यहाँ पे? 1972 को, ठीक है। बांग्लादेश और इंडिया का जो बॉर्डर है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कितना है? चालीस सौ छियानवे किलोमीटर, ठीक है। भारत और बांग्लादेश का जो बॉर्डर है वो चालीस सौ छियानवे किलोमीटर है। और अगर इसमें हम देखते हैं कि कौन-कौन से राज्य हैं जो कि इससे सीमा साझा करती है, तो वो आपका कौन-कौन सा? असम है, वेस्ट बंगाल है, मिजोरम है, मेघालय है और त्रिपुरा है। और सबसे ज़्यादा जो बाउंड्री शेयर करता है बांग्लादेश के साथ हमारा स्टेट वो है वेस्ट बंगाल, और कितना करता है भाई? तो 2217 किलोमीटर। इस चीज़ को आप याद रखिएगा। और वेस्ट बंगाल और सॉरी बांग्लादेश और इंडिया का जो लाइन है जो सेपरेट करता है एक दूसरे को, वो कौन सा है? रेड क्लिफ है, याद रखिएगा। रेड क्लिफ जो है वो सेपरेट करता है इंडिया को बांग्लादेश से, ठीक है। वहीं अगर हम दूसरी बात करते हैं ओमान की, ठीक है, ओमान जहां के सुल्तान थे काबूस बिन जैद अल सैद, जिनको कि ये दिया गया पुरस्कार। तो ओमान का जो कैपिटल है वो मस्कट है, करेंसी चलता है यहाँ पे ओमानी रियाल और ऑफिशियल लैंग्वेज है अरेबिक। यहाँ पे अपर हाउस जो है उसको मजलिस अल डौला कहा जाता है और लोअर हाउस जो है उसको मजलिस एट सूरा कहा जाता है, मजलिस अल सूरा कहा जाता है, याद रखिए। जिस तरह से हमारे देश में अपर हाउस को राज्यसभा कहा जाता है, लोअर हाउस को लोकसभा कहा जाता है, उसी तरह से वहाँ का जो अपर हाउस है ओमान का उसको मजलिस अल डौला कहा जाता है और जो लोअर हाउस है उसको मजलिस अल सूरा कहा जाता है। और अभी वर्तमान में सुल्तान जो हैं हैमत बिन तारिक हैं और क्राउन प्रिंस हैं तयाजीन बिन हैतम, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कहता है कि राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो आप यहाँ शख्स को देख रहे हैं, यही वो शख्स हैं जो कि एनएसजी यानी राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के नए महानिदेशक बने हैं और इनका नाम है एम ए गणपति। और आपको मैं बता दूं इनका जो कार्यकाल है वो उनतीस फरवरी 2024 तक रहेगा और इससे पहले वो नागर विमानन सुरक्षा ब्यूरो यानी बीसीएस के महानिदेशक के रूप में कार्यरत थे और इस पद पर जो अतिरिक्त प्रभार चल रहा था यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के अतिरिक्त प्रभार के तौर पर देख रहे थे एस एस देसवाल, उनका स्थान इन्होंने लिया है। एनएसजी की अगर बात करें यानी राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड की बात करें तो 1986 में आतंकवादी और अपहरण जैसी घटनाओं से निपटने के लिए संघीय आकस्मिक बल के रूप में इसकी शुरुआत हुई थी और इसका मुख्यालय जो है मानेसर गुरुग्राम हरियाणा में है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, सैंगे ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? सैंगे ज्वालामुखी जो है वो कौन से देश में? आप देख रहे हैं ज्वालामुखी बहुत ही एक्टिव वोल्केनो है और इसने काफ़ी तबाही मचाई थी, काफ़ी कुछ हुआ था। चलिए देखते हैं कहाँ पे है। सेंगे ज्वालामुखी जो है इक्वाडोर में है और ये आपका लगभग बावन सौ तीस मीटर यानी कि सत्रह हज़ार एक सौ उनसठ फीट की ऊंचाई पर स्थित है और विश्व भर में सबसे सक्रिय यानी एक्टिव एक्टिव ज्वालामुखी जो है, एक्टिव वोल्केनो जो है, उसमें से एक ज्वालामुखी ये आता है आपका इक्वाडोर में सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है। और ये ज्वालामुखी जो है आपका मोरोना सैंटियागो प्रांत में एक जंगल में स्थित है। अगर हम और कुछ इसके बारे में बात करते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि ये जो वोल्केनो है ग्यारह मार्च दो हज़ार इक्कीस को इसमें विस्फोट शुरू हुआ था और आकाश को, आकाश में इससे तकरीबन तकरीबन पचासी सौ मीटर तक राख का धुआं जैसा बादल पूरा बन गया था, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और इसका प्रभाव जो है 50 किलोमीटर दूर के शहरों में देखने को मिला। यहाँ वहाँ के जो बादल थे पूरा धुआं धुआं हो चुका था और लगभग बावन सौ तीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। कितना? बावन सौ तीस मीटर, जो यहाँ पर आप देख भी पा रहे हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इक्वाडोर की, तो इक्वाडोर का कैपिटल क्विटो है और सबसे बड़ा शहर जो है गुआयाकिल है। प्रेसिडेंट जो है गुइलमेरो लासो हैं और करेंसी जो है यूनाइटेड स्टेट डॉलर यहाँ पे चलता है, ठीक है। गुइलर्मो जो है यहाँ के क्या है? राष्ट्रपति, याद रखिएगा गुइलमेरो, ठीक है। अगला प्रश्न करने से पहले एक और चीज आपको मैं बता दूं, इक्वाडोर जो है अपने तेल संसाधनों पर निर्भर है, ठीक है। यहाँ पे तेल का उत्पादन ज़्यादा होता है और इसी पे ये पूरी तरीके से नहीं बल्कि हाफ से ज़्यादा इसी पे सिक्सटी परसेंट इसी पे डिपेंडेंट है, ठीक है, तेल पे। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न कहता है पंपदुम सोला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? पंपदुम सोला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये आपका केरल में है और आपको मैं बता दूं कि ये केरल के मरायपुर शहर में स्थित है। कहाँ पे? मरायपुर। और यह भारत के छोटे राष्ट्रीय उद्यानों में से एक है। अगर इसका हम फैलाव देखें तो 1.32 वर्ग किलोमीटर इसका फैलाव है। और वहीं अगर केरल की बात आती है तो केरल का जो कैपिटल है तिरुवनंतपुरम है, आप सबको पता है। गवर्नर जो है वर्तमान में आरिफ मोहम्मद खान है और सीएम जो है पिनाराई विजयन है और एक किस पार्टी के हैं? सीपीआई एम से हैं। अब अगर हम यहाँ पे थोड़ा और चीज़ों को देखते हैं केरल के बारे में, तो केरल को स्टेटहुड का जो दर्जा मिला वो मिला था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, ठीक है। यहाँ पे जिलों की संख्या की बात करें तो चौदह हैं और विधानसभा की सीट यहाँ पे एक सौ इकतालीस है, लोकसभा की सीट यहाँ पे बीस है और राज्यसभा की सीट यहाँ पे नौ है। केरला हाई कोर्ट कहाँ पे है? कोची में, ठीक है। कहाँ पे है? कोची में है, ठीक है। और वहीं आपको बताऊं कि ऑफिशियल लैंग्वेज यहाँ पे जो है मलयालम है, ठीक है, मलयालम है और दूसरा है इंग्लिश, ठीक है। वहीं अगर हम सेक्स रेशियो की बात करें, ठीक है, दो हज़ार ग्यारह के अकॉर्डिंग, दो हज़ार ग्यारह के अकॉर्डिंग सेक्स रेशियो बात करें तो एक हज़ार पुरुष पे यहाँ पे महिलाओं की संख्या जो है दस सौ अस्सी है, ठीक है, यानी यहाँ पे महिला ज़्यादा है। और वहीं अगर हम केरला का राजकीय वृक्ष की बात करें, स्टेट ट्री की बात करें तो क्या है?
कोकोनट ट्री, ठीक है। और फ्रूट में अगर देखते हैं तो जैक फ्रूट यानी कटहल। और बर्ड की बात करें तो ग्रेट हॉर्नबिल जो है यहाँ का राजकीय पक्षी है। और केरला को कई उपनाम दिए गए हैं, जैसे lands of coconut, God's own country और स्पाइस गार्डन ऑफ इंडिया, ये सभी केरला के उपनाम है, ठीक है। चलिए, और उससे पहले एक चीज़ और मैं बता दूं कि केरला का अगर हम एरिया देखते हैं, क्षेत्रफल देखते हैं, तो अड़तीस आठ तिरसठ किलोमीटर या अड़तीस हज़ार आठ सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न कहता है, साइंस का क्वेश्चन है, यदि आप स्थिर वायु में धूल कणों को देखने के लिए एक सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग करें तो वे आपको हर समय इधर उधर चलते हुए दिखाई देंगे, इस परिघटना को क्या कहते हैं? तो ये जो परिघटना है, ये जो घटना है, उसको ब्राउनी प्रभाव कहा जाता है, ब्राउनी इफेक्ट कहा जाता है। देखिए, किसी भी कोलाइडी विलयन में कोलाइडी कणों का टेढ़े मेढ़े तरीके से गति करना जो है ब्राउनी गति कहलाता है। इसकी खोज की अगर हम बात करते हैं तो ब्रिटिश वैज्ञानिक रॉबर्ट ब्राउन ने अठारह सौ सत्ताईस में किया था। कारण क्या है? तो ब्राउनी गति कोलाइडी कणों के परिक्षेपण माध्यम के अणुओं से टकराने पर उत्पन्न होती है, जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ठीक है। यही है brown, Brownian movement of a particle, ठीक है, ये आप देख रहे हैं। और इस चीज़ को याद रखिएगा, कारण क्या है? तो कोलाइडी कणों के परिक्षेपण माध्यम से अणुओं का जो टकराव होता है उसी के कारण जो उत्पन्न होता है उसी को हम कहते हैं क्या? ब्राउनी प्रभाव, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि भारत के संविधान में सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के बाद क्या जोड़ा गया था? देखिए, मौलिक कर्तव्य जो है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में है, ठीक है, और ये सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के बाद जोड़ा गया था। और इन्हें मनाने के लिए या इन्हें मानने के लिए किसी भी, देखिए जो हमारा मौलिक कर्तव्य है इसको मानने के लिए हमें बाध्य नहीं किया जा सकता, ठीक है। और ये बयालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था, 42 अमेंडमेंट जो हुआ था, उसके बाद जोड़ा गया था। और बयालीसवें संशोधन ने प्रस्तावना में भी संशोधन किया और भारत के विवरण को संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य से क्या कर दिया गया, संप्रभु समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य। और राष्ट्र की एकता जो है, इस शब्द को राष्ट्र की एकता और अखंडता में भी बदल दिया गया है। अगर यहाँ पे हम बात करते हैं बयालीसवां संविधान संशोधन की, तो ये कब हुआ था? 1976 में हुआ था। और देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये हैं आपके सरदार स्वर्ण सिंह, और 1976 में हुआ था। पारित जब हुआ था, कब हुआ था? 11 नवंबर 1976 को, ठीक है, पारित हुआ था 1976 को। पास कब हुआ था? तो 18 दिसंबर 1976 को। और इस शुरुआत कब हुआ? 3 जनवरी 1977 को। ठीक है, बयालीसवां संविधान संशोधन के दौरान सेकुलर, सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी शब्द को जोड़ा गया था। और देखिए, राज्य सूची से जो पांच विषयों हैं उनको समवर्ती सूची में हस्तांतरित किया गया था इसी अमेंडमेंट के अंदर। और इसके अंतर्गत कौन था, क्या था? शिक्षा, वन, वजन और माप, वन्य जीव एवं पक्षियों का संरक्षण और न्याय प्रशासन, ये सभी जो हैं क्या किसके अंदर समवर्ती सूची के अंतर्गत शामिल किया गया। और सातवीं अनुसूची के अंतर्गत समवर्ती सूची आता है। आपको मैं बता दूं, सातवीं अनुसूची राज्य और संघ के मध्य के अधिकारों का उल्लेख करता है, जो कि इसके अंतर्गत क्या आता है? संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद करता हूँ आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और वीडियो के रिगार्डिंग अपना जो फीडबैक है कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। Thanks for watching, मिलेंगे आप सबके साथ नेक्स्ट वीडियो।